सभी को नमस्कार का प्रयोग क्यों वैं कैसे किया जाता है इस विशे को डिसकस करने से पूरू हम यह जानले कि विज्ञान और विज्ञानिक पद्धती किसे कहते हैं विज्ञान अपने आप में कोई विशे सामगरी नहीं होकर एक ऐसी सामगरी है जिसे विज्ञानिक पद्धती को काम में ल का सहारा लिया जाता है वहां सामाजिक विज्ञानों में भी सामाजिक घटनाओं को समझने के लिए इसी पद्धती का प्रयोग किया जाता है अतहें किसी भी विशे सामगरी या ज्ञान भंडार को विज्ञान बनाने में इस बात का विशेश महत्व है कि उसे कैसे प्राप् प्रप्दिती की सहायता से सामाजि गटनाओं और विशे सामगरी को प्राप्त करने का प्रयत्म किया जाता है तो इसे विज्ञान कहा जाता है। कुछ लोगों का मानना है कि प्राकृतिक अनुसंधान में ही हम विज्ञानिक पद्दिती का प्रयोग कर सकते हैं। सामाजिक अनुसंधान को वेग्यानिक नहीं माना जा सकता क्योंकि सामाजी घटनाओं की प्रकृती बहुत जटिल है, सामाजी घटनाओं बहुत जल्दी जल्दी बदलती रहती हैं, सामाजी घटनाओं में सारु भौमिक्ता का अभाव पाया जाता है, सामाजी घटनाओं मे कार्य कारण संबंदों को ग्यात नहीं किया जा सकता है और क्योंकि सामाजिक विज्ञानों के पास प्रयोग शाला नहीं है इसलिए वे भविश्यवानी करने में भी ऐसमर्थ है ऐसी इस्थिती में सामाजिक विज्ञान और उनके छेत्र में किये जाने वाले सामाजिक अनुसंधानों को कैसे विग्यानिक माना जा सकता है लेकिन वास्तविक्ता यह है कि सामाजिक विग्यानों में सामाजिक घटनाओं के आध्यन हेतु विग्यानिक पद्धिती का प्रयोग किया जाता है इसकी साहिता से तथे एकत्रित किये जाते हैं उन तथ्यों से हम नियमों का प्रती पादन करते हैं। ये नियम सार्व भौमिक भी होते हैं। ऐसी इस्तिती में हम यह कह सकते हैं कि सामाजिक विज्ञान एवं अनुसंधान दोनों की प्रकृति विज्ञानिक है। और समाज शास्त्र और इसके छेत्र में होने वाले अनुसंधानों की प्रकृती भी विज्ञानिक है, क्योंकि इसमें हम विज्ञान की सभी विशेष्टाएं जैसे अवलोकन, सत्यापन, वर्गी करण, सामानी करण, भविश्यवानी, आधी को काम में लेते हुए कारिय करते हैं, अब हम डिसकस करते हैं सामाजी घटनाओं के अध्यन में वेज्ञानिक विधी का उपियोग किस प्रकार किया जाता है, इसमें सबसे पहला पॉइंट सामाजी घटनाओं का अध्यन वेज्ञानिक पद्धती पर आधारित है, समाज शास्त्र में सामाजी घटनाओं के अध्यन में वेग्यानिक पद्धती का प्रयोग किया जाता है। इसमें तत्य संकलन के लिए सामाजिक सर्वेक्षन पद्धती, वेयक्तिक जीवन अध्यन पद्धती, अवलोकन, साक्षातकार, अनुसूची, प्रशनावली, आधी का उपयोग किया जाता है। और इन विधियों में हम एतिहासिक, तुलनातमक, सनरचनातमक, प्रकारियातमक पद्धतीयों का सहारा लेते हैं। उपयोक्त पद्धतीयों का प्रयोग करते हुए हम तत्यों को एकच्रित करते हैं और सामाजी घटनाओं का अध्यन किया जाता है। दूसरा हमारा बिंदु है केवल वास्तवी घटनाओं का अध्यन, समाज शास्त्री अध्यनों में क्या है में रूच्ची ली जाती है नै की क्या होना चाहिए में, इसका तात्वर यह है कि समाज शास्त्र में घटनाओं का वस्तुनिष्ट तरीके से अध्यन किया जाता है औ तो यहीं बताया जाता है कि दहेज प्रथा का वर्तमान स्वरूप क्या है, इसके लिए उत्तरदाई कारण क्या है, किन परिस्तितियों में इसे प्रोशान दिया, इस प्रथा का लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा और क्या-क्या परिणाम हमारे सामने निकल कर आए समाज शास्त्री अपने अध्यन में दहेज प्रथा से संबंदित इन बातों की ही विवेचना करता है वह यह नहीं कहता कि इस प्रथा को बंद किया जाना चाहिए अर्थात वह आदर्शात्मक बातें नहीं करता है केवल जो यथार्थ समाज में पाया जाता है उसके बारे में वह आध्यन करता है तीसरा पॉइंट है कारिय कारण से कारिय कारण के संबंद पर आधारित समाज शास्त्री अध्यनों में कारिय कारण संबंदों की विवेचना की जाती है प्राप्त तत्यों के आधार पर सामानी करण किया जाता है नियम बनाए जाते हैं उन नियमों का हम परिक्षण करते हैं और पुनर परिक्षण भी किया जा सकता है समाज विज्ञानों के छेत्र में प्रतिपादित नियमों में सार्व भोमिक्ता का गुण पाया जाता है अर्थात ये समस्त नियम हर समाज में और हर काल में एक समान पाये जाते हैं समाज शास्त्री अध्यनों की सहायता से नै केवल वर्तमान घटनाओं की विवेचना की जाती है बलकि बविशे में घटित होने वाली घटनाओं का भी उलेख किया जाता है इस प्रकार समाज शास्त्र अपने अध्यनों के आधार पर बविशे वानी करने की शमता भी रखता है और इसी लिए इसकी प्रकृति को हम वेग्यानिक मानते हैं चोथा हमारा बिंदु है नियमों की परिक्षा एवं पुनर परिक्षा प्राकृति घटनाओं के अध्यन में वेग्यानिक पद्धिती का उप्योग इसलिए किया जा सकता है क्योंकि अध्यन के आधार पर नियमित नियमों की परिक्षा एवं पुनर परिक्षा की जा सकती है सामाजी घटनाओं के अध्यन में अवलोकन विधी का प्रयोग करते हुए से हम कारिय कारण संबंधों का पता लगाते हैं और उसके बाद समार्शास्त्रिय नियमों को बनाते हैं इन नियमों की प्रमानिक्ता की जांच कभी भी की जा सकती है एक इस्थान पर बाल अपराद को प्रोचसाहन देने में जो परिस्तितियां उत्तरदाई हैं वे ही परिस् की जा सकती है इसी लिए हम कहते हैं कि समाज शास्त्रिय नियमों की हम परिक्षा भी कर सकते हैं और भविश्य में उनकी पुनर परिक्षा भी की जा सकती है पांच्वा पॉइंट है नियमों में सार्व भौमिक्ता यद्धि समाज शास्त्रिय नियमों की प्रकृति सामाजिक होती है परंतु फिर भी उनमें सार्व भौमिकता का गुण पाया जाता है और इसी कारण ये नियम वेग्यानिक नियमों के अंतरगत आते हैं सामाजी घटनाओं से संबंधित जिन नियमों का समाज शास्त्र में प्रतिपादन किया जाता है वे मुख्यते सामर्व भौमिक होते हैं इसका तात्परिय यह है कि एक सी प्रकृति के समाजों में समान कारण सदैव समान प्रभाव को ही जन्म देंगे उधारण के लिए ओधोगी करण एवं नगरी करण में व्रद्धी के साथ साथ संयुक परिवार तूटेंगे विगटित परिवार अपराधियों को जन्म देंगे या इस्त्री सिक्षा के प्रसार के साथ साथ इस्त्रियों की इस्तिती तुलनात्मक रूप से उन्नत होगी ये सभी सिधान्त हैं जो समाज शास्त्र के अंतरगत प्रतिपादित किये गए हैं और इनकी सारु भोमिक्ता की परिख्षा हम आसानी से कर सकते हैं छटा पॉइंट है भविश्य वानी की शम्ता समाज शास्त्री विभिन प्रकार के अनुसंधानों के द्वारा केवल वर्तमान सामाजी घटनाओं के अध्यन के आधार पर भविश्य की संभावनाओं पर भी प्रकाश डालते हैं जैसे माली जीए हम एक उधारन लें समाज वेग्यानिक सामाजी घटनाओं के वेग्यानिक अध्यन के आधार पर ने केवल वर्तमान की व्याख्या करपते हैं बलकि उसके आधार पर भविश्य के संबंध को भी बताते हैं इसे हम परिवार के उधारन द्वारा समझ सकते हैं वेग्यानिक पद्धिती का प्रयोग करते हुए जब हम वर्तमान में पारिवारिक संगठन का अध्यन करते हैं तो उसमें होने वाले परिवर्तनों का हम पता लगा सकते हैं और यह भविश्य वानी की जा सकती है कि आने वाले समय में पारिवारिक संगठन का स्वरूप क्या होगा इस प्रकार इसपस्ट है कि समाज शास्त्रिय अध्यनों में भविश्य की परिस्थितियों का पूर्वा नुमान सुगमता से लगाया जा सकता है। इस प्रकार ये जो 6 बिंदू हैं ये हमें बताते हैं कि किस प्रकार से हम सामाजी घटनाओं के अध्यन में वेग्यानिक पद्धिती का प्रयोग कर सकते हैं। उपरियुक्त विवेचन के आधार पर हम कह सकते हैं कि सामाजी घटनाओं के अध्यन में वेग्यानिक पद्धिती का प्रयोग उसी प्रकार से किया जा सकता है।